हेलो एवरीवन, अगर आपको भी एक ऐसा credit card चाहिए जिसमें कि आपको कोई भी ज्वाइनिंग फ़ी ना देनी पड़े, कोई भी आपको एनुअल फ़ी ना देनी पड़े, जिसमें कि आपको अच्छा बेनिफिट फीचर देखने को मिले एंड साथ ही जिसमें कि आपको एटीएम से कैश विड्रॉ भी आप उससे कर पाएँ, तो यहाँ पर आपको canara bank के credit card की तरफ जाना चाहिए। इस वीडियो के अंदर मैं आपको canara bank के रुपे प्लेटिनम credit card की कैसे अप्लाई करते हैं प्रोसेस बताने वाला हूँ। साथ ही यहाँ पर हम इस credit card के कंप्लीट फीचर बेनिफिट के बारे में बात करेंगे, इसके Charges क्या हैं, Eligibility क्या है, कौन कौन से यूजर को credit card मिलेगा, कंप्लीट मैंने इस वीडियो के अंदर बताया हुआ है। साथ ही इस वीडियो के अंदर आपको टाइम स्टैम्प भी मिल जाएगा, तो आप चाहें तो कोई यहाँ पर जो भी आपको पॉइंट अच्छा लगता है आप उस पॉइंट को चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टाइम स्टैम्प अवेलेबल मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बेनिफिट से शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पर इस credit card पर आपको ईएमआई की फैसिलिटी मिल जाती है। अगर आप पाँच हज़ार या फिर पाँच हज़ार से अधिक के जब भी आप कोई प्रोडक्ट बाई करते हैं तो उस पर यहाँ पर आप ईएमआई फैसिलिटी का यूज करके उसका यहाँ पर जो भी तीन महीने छः महीने में आप चाहें तो ईएमआई फैसिलिटी का यूज कर सकते हैं इस credit card पर। साथ ही ये जो credit card है इससे अगर आप ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजन, मिंत्रा जैसे किसी भी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर जब आप ट्रांजेक्शन करेंगे, सौ रुपीज़ का भी मिनिमम अगर आप ट्रांजेक्शन करेंगे इस credit card का यूज करके, तो वहाँ पर आपको दो रिवार्ड पॉइंट दिए जाएंगे। जो एक रिवार्ड पॉइंट की वैल्यू है पच्चीस पैसे की इक्वल टू है, तो यहाँ पर आपको दो रिवार्ड पॉइंट मीन्स पचास पैसे यहाँ पर आपको रिवार्ड पॉइंट के रूप में दिया जाएगा। साथ ही जो भी आपको रिवार्ड पॉइंट है इसको अगर आपको चेक करना है तो केनरा साथी ऐप के थ्रू आप इस credit card को मैनेज कर सकते हैं। वहां से आप कंप्लीट इस credit card से रिलेटेड अपनी लिमिट को चेकआउट कर सकते हैं। कंप्लीट वहां पर आपको ये फीचर बेनिफिट देखने को मिल जाता है। साथ ही यहाँ पर हम बात करें तो इस credit card पर आपको एड ऑन card की फैसिलिटी मिल जाती है। अगर आपके फैमिली में फोर ही मेंबर हैं तो यहाँ पर आप इमीडिएट यहाँ पर एड ऑन card फैसिलिटी का भी यूज कर सकते हैं। साथ ही अगर हम अदर फैसिलिटीज की बात कर ले तो इसमें आपको इंटरनेशनल एक्सेस मिल जाता है, मीन्स इस card का यूज करके आप इंटरनेशनली भी कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको एटीएम कैश विड्रॉ मिल जाता है, तो आप एटीएम से भी चाहें तो कैश विड्रॉ कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको परचेस प्रोटेक्शन कवर मिल जाता है, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर मिल जाता है। यहाँ पर आपको लॉस card लिबिलिटी भी मिल जाती है एंड बैगेज यहाँ पर इंश्योरेंस भी देखने को मिल जाते हैं। तो ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट फीचर देखने को मिल जाता है। एंड अब चलिए हम बात करते हैं Eligibility की कि कौन कौन से लोग इस credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम Eligibility की बात करें तो अगर आपका अकाउंट canara bank में है, यानी कि आप इसके एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं या फिर नॉन एग्जिस्टिंग कस्टमर है, दोनों पर्सन यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। एंड यहाँ पर ये जो credit card है most of the cases Canara bank के कस्टमर को ही दिया जाता है, बट यहाँ पर आप ट्राई कर सकते हैं अगर आप नॉन एग्जिस्टिंग कस्टमर भी हैं और आपको credit card की आवश्यकता हो तो। साथ ही अगर हम सिबिल स्कोर की बात करें तो 700 या फिर उससे अधिक अगर आपका सिबिल स्कोर है तो ये जो credit card है बड़े ही आसानी से आपको मिल जाता है। इसके लिए यहाँ पर आपको कोई पर भी जाने की आवश्यकता नहीं है, ब्रांच जाने की आवश्यकता नहीं है, फुल्ली जो प्रोसेस है ऑनलाइन होता है। अगर आपका canara bank में अकाउंट है तो कंप्लीट यहाँ पर जो भी एग्जीक्यूटिव टीम है आपकी डिटेल लेंगे, ऑनलाइन ही सारा प्रोसेस होगा।
एंड अपने अगर canara bank अकाउंट की केवाईसी कंप्लीट कर रखी है तो वीडियो केवाईसी भी नहीं होगा, इंस्टेंट आपके एड्रेस पर आपका जो credit card है वो आ जाता है। तो एक सबसे अच्छी बात कही जाएगी। साथ ही जो credit card है यहाँ पर सैलरीड पर्सन और सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे। मीन्स अगर आप कोई सैलरी करते हैं, आपकी जॉब है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका खुद का कोई बिजनेस है या फिर आप छोटा मोटा कोई भी आपका शॉप है तो तो भी यहाँ पर आप इस credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपने अब कंप्लीट जान लिया होगा इस credit card से रिलेटेड फीचर, बेनिफिट, Eligibility. अब हम बात करते हैं चार्जेस के बारे में। तो चार्जेस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मिनिमल चार्जेज हैं, जो कि यहाँ पर आप इस card का अच्छे से यूज करेंगे तो वो भी चार्ज आपको देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, joining fee and annual fee कोई भी देने की आवश्यकता नहीं है। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको credit card मिलेगा एंड आपको कोई भी एनुअल फी भी देने की आवश्यकता नहीं है। बट यहाँ पर बैंक ने एक टर्म्स एंड कंडीशन रख दिया है इनएक्टिविटी फी के नाम से। अगर आप इस credit card का यूज अच्छे से करते हैं, जैसे कि यहाँ पर इनएक्टिविटी फी के दौरान बताया गया है कि अगर आप एक साल के अंदर इस credit card का यूज करके पचास हज़ार या फिर उससे कम का ट्रांजेक्शन करते हैं, मीन्स यहाँ पर टोटल टर्नओवर जो है पचास हज़ार से बिलो होता है या फिर पचास हज़ार होता है, तब यहाँ पर दो सौ रुपये आपको पर एनम देना पड़ेगा। बट अगर आप credit card का यूज करते हैं तो इतना आपको पता होगा कि इस पर आप काफ़ी ज़्यादा शॉपिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक साल का टाइम दिया जाता है, अगर आप ये टर्नओवर कंप्लीट कर देते हैं, मीन्स यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड से अधिक का यहाँ पर टर्नओवर कर देते हैं, तब यहाँ पर आपको दो सौ रुपये का जो पर एनम चार्ज है ये भी देने की आवश्यकता नहीं है। साथ ही अगर आप इस credit card का यूज करके एटीएम से कैश विड्रॉ करते हैं तो उसका एक मिनिमल चार्ज है। तो यहाँ पर अगर आपको बहुत ज़्यादा आवश्यकता हो तो वहीं यहाँ पर आप एटीएम से कैश विड्रॉ कीजिएगा। तो तीनों के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब हम चलते हैं Apply Process की ओर कि कैसे हम इस credit card के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर जो प्रोसेस है काफ़ी ज़्यादा सिंपल और ईजी प्रोसेस है, आप इसको ईजिली कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको उसको बता देता हूँ। उससे पहले अगर आपको हमारा वीडियो अगर आपको अभी तक पसंद आया हो तो लाइक कर सकते हैं एंड चैनल पर न्यू आए होंगे तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। इस चैनल पर आपको बैंकिंग एंड फाइनेंस से जुड़ी वीडियो देखने को मिल जाती है एंड आप इस वीडियो को शेयर करके फिर कमेंट बॉक्स के माध्यम से अनदर रिस्पॉन्स भी शो कर सकते हैं। अब आपने यहाँ पर कंप्लीट डिटेल जान ली है। अभी हम यहाँ पर canara bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं। यहाँ पर आपको नीचे के साइड में आ जाना है। सिंपली आप देखेंगे, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको एक ऑनलाइन सर्विस रिक्वेस्ट के नाम से बटन मिलेगा, आपको सिंपली इस पर एक बार क्लिक कर देना है। आपको ये जो वेबसाइट का लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दिया है, तो वहाँ से भी क्लिक करके आ सकते हैं अगर आपको credit card अप्लाई करना है तो। तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर अपने अकाउंट नंबर को फिल करेंगे। अगर आपका अकाउंट canara bank में हो तब यहाँ पर आप फिल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कस्टमर टाइप सेलेक्ट करना है कि अगर आप इंडिविजुअल हैं, सिंगल आपने पर्सनल अपने लिए अकाउंट ओपन किया है, फिर बिजनेस है या फिर ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल है, तो अपने अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट करेंगे। जो भी credit card लेना चाहते हैं उनके जो भी डॉक्यूमेंट में नेम दिया गया है वो अपने यहाँ पर नेम को एंटर करेंगे। यहाँ पर आपको एक कॉन्टैक्ट पर्सन नेम के नाम से ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर जो भी पर्सन का नेम है उसको यहाँ पर फिल कर देना है। Then यहाँ पर आपको लोकेलिटी के नाम से ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो जो भी यहाँ पर आपकी लोकेलिटी होगी जहाँ पर भी आप रहते होंगे वहाँ पर अपनी एंटर कर देंगे डिटेल। एंड यहाँ पर आपको अपनी मोबाइल नंबर फिल कर देनी है। अगर आपका canara bank में अकाउंट है तो अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर को भी फिल कीजिएगा, वरना अगर नॉन एग्जिस्टिंग कस्टमर है तो अपना पर्सनल मोबाइल नंबर एंटर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको स्टेट सेलेक्ट करना है तो सिलेक्ट के बटन पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर कब सभी स्टेट आ जाएंगे तो अपने अकॉर्डिंग जो भी आपका स्टेट होगा यहाँ पर आप सेलेक्ट इसको कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको सिटी के नाम से ऑप्शन देखने को मिलेगा तो सिंपली आपको सिलेक्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। आप जिस भी सिटी में रहते होंगे यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट इसको कर लेंगे। यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी को फिल कर देना है। ध्यान में रखेंगे जो भी ईमेल आईडी फिल करें ये भी अकाउंट के साथ लिंक होना चाहिए। इस पर यहाँ पर आपको बैंक की ओर से मेल भी रिसीव होगा तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट फॉर के नाम से ऑप्शन मिलेगा तो इस पर यहाँ पर आपको सिलेक्ट के बटन मिल रहा है, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन मिलेंगे। सिंपली यहाँ पर आपको थर्ड वाला जो ऑप्शन मिल रहा है कार्ड्स के नाम से, इसी में आपको first issue of credit card के नाम से ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आपको इशू ऑफ credit card के बटन पर क्लिक कर देना है। देन यहाँ पर आपको अपनी पिन फिल कर देनी है तो आप इसको फिल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो भी कैप्चा शो हो रहा है C W A R D Y उसको यहाँ पर आपको फिल कर देना है। आप में कुछ अलग शो होगा तो यहाँ पर जो भी हो अपना फिल कर लीजिएगा। एंड नीचे आपको एक सबमिट का बटन मिलेगा, सिंपली आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देनी है। अब सिंपली हम सबमिट के बटन पर क्लिक कर दिए हैं। अब ये प्रोसेसिंग हो रहा है। अब आप देखेंगे यहाँ पर रिक्वेस्ट फॉर ए सर्विस के नाम से फिर ऑप्शन मिलेगा एंड बताया जाता है कि thank you for requesting Canara bank services, we will touch with you shortly. And यहाँ पर आपको एक रेफरेंस नंबर प्रोवाइड कर दिया गया है। अब आप यहाँ पर ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा तभी आपको एक credit card आसानी से मिल जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो पिन वाला ऑप्शन था वहाँ पर आपको अपने पिन कोड को फिल कर देनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। एंड लोकेलिटी का जो आपको ऑप्शन था तो जहाँ पर भी आप रहते हैं वो जगह के यहाँ पर आपको नेम को फिल कर देना है। अब यहाँ पर आपको जो रेफरेंस नंबर मिल रहा है इसका फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक स्क्रीनशॉट ले लेंगे, या आपको आगे चलकर काम आएगा, जो कि बैंक के जो डिपार्टमेंट होगी आपको कॉल करेगी। एंड then उस टाइम पर यहाँ पर आपको इस रेफरेंस नंबर को बताना है। एंड रेफरेंस नंबर जैसे आप बता देंगे उसके बाद से कंप्लीट वो आपकी डिटेल लेंगे, जिसमें कि आपका सिबिल स्कोर सभी डिटेल आपका पूछा जाएगा। उसके बाद से अगर आप एलिजिबल होंगे तो आपको credit card जो है आपके एड्रेस पर यहाँ पर डिलीवर हो जाएगा। इसके लिए यहाँ पर आपको ब्रांच में जाने की आवश्यकता नहीं है, पूरा काम यहाँ पर आप घर बैठे इस प्रकार से कर सकते हैं। मैंने आपको प्रोसेस बता दिया है। सो आई होप आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। और इस वीडियो के थ्रू अगर आपका कोई भी हेल्प हुआ हो तो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, या फिर आपको हमारी वीडियो में कोई भी इंप्रूवमेंट चाहिए, कहीं पर भी आपको लगता है कि हमें और इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है तो आप मुझे वो भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, जिससे मैं आने वाली वीडियो में जरूर से उस वीडियो के अंदर मैं इंप्रूवमेंट कर सकूँ। तो जो भी हो आप बता सकते हैं। चलिए मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you, have a good day.